Hello everyone, welcome back to Asbiology. तो आज अपन डिस्कस करेंगे कॉम्प्लेक्स टिश्यू के बारे में। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं, समझ लेते हैं कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू क्या होता है। वैसे तो मैंने पहले वीडियो के वीडियो में बताया भी था कि होता क्या है कॉम्प्लेक्स टिश्यू। तो कॉम्प्लेक्स यानी कि किसी भी चीज़ के अंदर इतनी सारी चीज़ें प्रेजेंट हैं कि उनके अंदर पता लगाना बड़ा मुश्किल होता है, या फिर बड़े मुश्किल से ही पता लगा पाते हैं कि कितने टाइप के लोग प्रेजेंट हैं या फिर सेल प्रेजेंट है। तो उसी को बोलते हैं कॉम्प्लेक्स, यानी कि एक से ज़्यादा चीज़ें उसमें प्रेजेंट होती हैं और वो अलग-अलग फंक्शन भी और भी करती हैं, तो इसलिए उसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स। तो अपने एनसीईआरटी में दो कॉम्प्लेक्स टिश्यू मेजरली प्रेजेंट होते हैं, एक होता है xylem और एक होता है phloem. तो अब नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन पूरी बात को, फिर देखते हैं। तो वन और more than one type of cell present भी मैंने आपको बताया, एक, एक या एक से ज़्यादा सेल प्रेजेंट होंगी, ठीक है। ये सब मिलकर एक यूनिट के रूप में काम करती है। बिल्कुल एक यूनिट के रूप में काम करना यानी कि एक सेल होगी वो अलग काम करेगी, फिर दूसरी होगी वो अलग काम करेगी, फिर तीसरी होगी वो अलग काम करेगी, और फिर जो चौथी सेल होगी वो जो है ऐसे काम नहीं कर सकती, वो इन तीनों के बनाए हुए सब पार्ट को लेके फिर वो काम करेगी। तो यानी कि ये तीनों सेल जो हैं जो अपना काम करके फिर इसको देंगी, तब जाके ये काम करेंगी। तो यानी कि जब तक ये सेल अपना काम कर रही है, ये अपना, ये अपना, तो फिर जो अ-, अगले सेल है उसके लिए वो काम कर रही हैं, फिर उसको देंगी। तो यानी कि दूसरी सारी मिलकर आपस में काम कर रही है यूनिट के रूप में, इसीलिए इसको बोलते हैं यूनिट के रूप में काम करती है सारी मिलकर। अपने एग्जाम में एग्जाम्पल इसके दिए हुए xylem and phloem. तो अब अपन पढ़ते हैं डिटेल में कि xylem and phloem के अंदर होता क्या क्या है। तो स्टार्ट करते हैं xylem से। फर्स्ट टॉपिक है xylem. देखते हैं होता क्या है कि रूट से वाटर और मिनरल्स को तने या फिर पत्ती तक ले जाने के लिए वेस्कुलर टिश्यू की तरह काम करता है। अपन ने बहुत बार पढ़ा है, सिक्स क्लास से अपन पढ़ते आ रहे हैं कि xylem जो है रूट से वाटर लेगा और मिनरल्स लेगा, वो प्लांट के आगे वाले पार्ट या फिर ऊपर वाले पार्ट के अंदर वेस्कुलर टिश्यू की हेल्प से ऊपर की तरफ लेके जाएगा। ये अपन ने बहुत बार पढ़ा है। लेकिन वो चीज़ें क्या है जिससे वो ऊपर लेके जाएगा, क्या-क्या चीज़ें हेल्प करेंगी, वो भी अपन देखेंगे हर चीज़ इसमें डिटेल से, ठीक है। प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट भी अवेलेबल करवाता है। बॉडी में कुछ प्रेजेंट है तो फालतू में तो कुछ भी प्रेजेंट नहीं होता, सब कुछ एक किसी ना किसी काम के लिए प्रेजेंट होता है। इसके चार टाइप्स प्रेजेंट हैं, यानी कि चार चीज़ों से मिलकर ये बना हुआ होता है, ये बोल लीजिए। एक होता है ट्रैकिड्स, एक होता है वेसल्स, फिर होता है xylem फाइबर और होता है xylem पेरेन्काइमा। हिंदी का नाम भी मैंने इनके आगे लिखा हुआ है, अगर किसी को इंग्लिश समझ नहीं आती तो हिंदी में भी आप उसको आसानी से समझ सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं ट्रैकिड्स, जिसको बोलते हैं वाहिनी हिंदी के अंदर। तो ये होती है लंबी यानी कि लॉन्ग और नलिकाकार यानी कि ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। ट्रैकिड्स होती हैं। सेल वॉल जो होती है, कोशिका भित्ति मोटी होती है, यानी कि सेल वॉल जो होती है वो थिक होती है। इसमें लिग्निन भी प्रेजेंट होता है। अगर लिग्निन प्रेजेंट होता है यानी कि तो वो डाइड होगी, यानी कि मरी हुई सेल उसमें प्रेजेंट होगी। क्योंकि xylem जो होता है वो मेनली मरा हुआ ही होता है, इसका मैक्सिमम पार्ट जो होते हैं वो मरे हुए होते हैं, ठीक है। और जो है मेनली वाटर ट्रांसपोर्ट में हेल्प करती है। जो ट्रैकिड्स होती है वाटर जो है उसको ट्रांसफर करने में भी मेनली हेल्प करेगी। तो ये थी अपनी ट्रैकिड्स, ठीक है। तो नेक्स्ट बात करते हैं वेसल्स की।
देखो वेसल्स क्या होती हैं, ये भी लंबी होती है यानी कि लॉन्ग होती है, सिलेंड्रिकल नली होती है, ये भी सिलेंड्रिकल ट्यूब्स होती है सेम ट्रेकिड्स की तरह ही। तो वाहिका अवयव की बहुत सी कोशिकाएँ होती हैं, यानी कि इसकी जो सेल्स होती हैं एक नहीं होती, बहुत से ज़्यादा सेल होती हैं जिन पर लिग्निन प्रेजेंट होता है। तो यानी कि लिग्निन प्रेजेंट होगा तो यानी कि ये, ये भी मरी हुई होगी, तो प्रो-, प्रो-, मरी हुई है तो प्रोटोप्लास्ट तो एब्सेंट ही होगा। मैंने आपको बताया था कि या तो सेल मरी हुई होगी तो उसमें प्रोटोप्लाज्म नहीं होगा, या फिर ये कह लो कि जिस सेल में प्रोटोप्लाज्म नहीं होता वो मरी हुई होती है। किसी भी तरीके से आप समझ लो, बट होना मीनिंग एक ही है, ठीक है। एक के ऊपर एक नली के रूप में जुड़ी रहती है जिसके बीच में छेद होते हैं, छिद्र होते हैं। इस तरीके से देखो एक के ऊपर एक ये वन टू थ्री फोर फाइव जुड़ी हुई है, इसके बीच के अंदर ये इस तरीके से जुड़ी हुई है, एक के ऊपर एक के ऊपर एक ही तो जुड़ी हुई है, तो ये ट्यूब बन गई पूरी और इसके बीच में अंदर ये छेद प्रेजेंट है, यानी कि ये पोर्स इसके अंदर प्रेजेंट है ताकि पानी इसके इससे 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 इसमें जा, आ जा सके। आ गई बात समझ में। तो देखो presence of vessels is an specific character of angiosperm, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हाईलाइट किया हुआ है कि जो वेसल्स प्रेजेंट होती है वो एंजियोस्पर्म का स्पेसिफिक, स्पेसिफिक करेक्टर होता है। आपने प्लांट वाले जो प्लांट किंगडम है वहाँ पे मैंने पढ़ाया भी था, आपने देखा भी होगा, तो वहाँ पर जो है ये स्पेसिफिक करेक्टर था वेसल्स का प्रेजेंट होना एंजियोस्पर्म का। तो नेक्स्ट बात करते हैं xylem फाइबर की। तो xylem फाइबर क्या होती है, इसमें थिक वॉल प्रेजेंट होती है, यानी कि xylem फाइबर होता है तो फाइबर में तो मोटी वॉल प्रेजेंट होती है, तो सेंट्रल केविटी एब्सेंट होती है, तो सेंटर पे कोई भी केविटी इसमें प्रेजेंट नहीं होती। एक एक पॉइंट ध्यान से पढ़ते रहना। पट्टी यानी कि सेप्टेट हो सकती है और एसेप्टेट हो सकती है। बना के भी बताता हूँ कि मान लो कि ये कोई सेल है इस तरीके से और ये एक और सेल है इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से अगर ये, ये प्रेजेंट है तो ये सेप्टेट हो गई, यानी सेप्टेट बोलते हैं इस सेल को, और इसके अंदर कोई भी सेप्टेट, सेप्टेट नहीं बनी हुई तो यानी कि ये सिंपल सेल हो जाएगी एसेप्टेट। अगली बात समझ में, तो मृत होगी, ये भी मरी हुई होगी और इसमें प्रोटोप्लाज्म एब्सेंट होगा। तो ये तो मैंने आपको बताया है बार बार, तो आपको इसको ध्यान रख लेना। आती है बात समझ में। तो ये हुआ xylem फाइबर। नेक्स्ट बात करते हैं xylem पेरेन्काइमा। तो ये क्या होती है, ये जीवित होती है, यानी कि ओनली यही पार्ट जो होता है वो इसके अंदर जीवित होता है, यानी कि लाइव होता है। ये देखो अपन ने यहाँ पे चारों पार्ट पढ़े थे, तो ये तीनों पार्ट जो हैं ये मरे हुए होते हैं। अगर इनको लिख सकते हो आप यहाँ पे कि ये तीनों पार्ट जो हैं ये होते हैं डेड, ये तीनों पार्ट डेड होते हैं या फिर मृत होते हैं, और ये जो है ये ओनली लिव होता है, यही जीवित होती है, जीवित सेल होती है ओनली xylem पेरेन्काइमा। ये भी neet के अंदर बहुत बार क्वेश्चन पूछते हैं। आती है बात समझ में, यानी कि ये ओनली जीवित सेल होती है। सेलुलोज की पतली भित्ति प्रेजेंट होती है इसके ऊपर, तो सेलुलोज की जो सेलुलोज होगी, सेलुलोज तो जीवित ही होती है, ठीक है। तो इसके अंदर जो है थिन वॉल प्रेजेंट होती है, ठीक है। इसमें स्टार्च, फैट और अन्य पदार्थ जैसे टेनिन भोजन के रूप में संचित रहते हैं। तो यानी कि खाने के लिए भी इसके अंदर ये इस, इस टाइप के जो इस टाइप के जो फूड पार्टिकल्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं xylem पेरेन्काइमा के अंदर। तो पानी का त्रिज्यीय संवहन करती है। अब त्रिज्यीय का मतलब क्या होता है कि रेडियल अरेंजमेंट, यानी कि रेडियल इस तरीके से पानी को हर दिशाओं में, त्रिज्यीय मतलब त्रिज्यीय यानी कि हर दिशाओं के अंदर प्लांट को वो पानी जो है फैला सकती है या फिर इसको दे सकती है हर हर दिशा के अंदर, क्योंकि हर तरफ इसको डिस्ट्रीब्यूट करने में हेल्प करती है पेरेंट xylem पेरेन्काइमा। आती है बात समझ में? अब देखो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी आती हैं कि प्रोटोजाइलम किसको बोलते हैं और मेटाजाइलम किसको बोलते हैं। देखो अपने आपको ध्यान से पढ़ना है इस चीज़ को, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत कंफ्यूज होते हैं इसके अंदर, ठीक है। प्रोटोजाइलम बोलते हैं, प्रो मीन्स होता है पहले, तो प्रो जिस पे लग जाए उसका मतलब होता है पहले, यानी कि यहाँ पे प्रो लगा हुआ है प्रोटोजाइलम, आगे कुछ भी हो xylem यानी कि जो पहले बनता है, ऐसा xylem जो पहले बने उसको बोलते हैं प्रोटोजाइलम। फिर मेटा आएगा तो मेटा तो ऑब्वियसली सी बात है पहले के बाद में ही बनेगा, तो जो बाद में बनता है। जो कौन यानी कि xylem की बात हो रही है, अगर यहाँ पे phloem होता प्रोटोफ्लोएम तो phloem पहले बनता, अगर मेटा phloem होता तो phloem की बात आती। तो आगे xylem लगा हुआ है, पीछे प्रो लगा हुआ है, यानी कि पहले बनने वाला, मेटा मीन्स बाद में बनने वाला। अब इनकी अरेंजमेंट जो होती है रूट और स्टेम में अलग अलग होती है। तो देखो स्टेम के अंदर एक तो सेंटर में होगी या फिर पेरीफ्री पे प्रेजेंट होंगे, ये होता है या तो सेंटर में या फिर पेरीफ्री पे। तो स्टेम में क्या होता है कि सेंटर की तरफ होता है प्रोटोजाइलम और जो है पेरीफ्री की तरफ होता है मेटाजाइलम, इसको बोलते हैं एंडार्च। एंडार्च यानी कि अब देखो मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरीके से इसको एंडार्च या एक्सार्च समझ सकते हो आप। पहले रूट की बात कर लेते हैं। तो रूट के अंदर भी सेंटर पे होगा या फिर पेरीफ्री पे होगा। तो सेंटर में इसमें मेटाजाइलम होता है, उसमें प्रोटोजाइलम था, और इसके अंदर स्टेम के अंदर पेरीफ्री पे मेटाजाइलम था तो इस पर प्रोटोजाइलम होगा, इसको बोलते हैं एक्सार्च। अब देखो रूट होती है, रूट ज़मीन के अंदर घुसी हुई होती है, तो उसको किसी तरीके का कोई कोई खतरा नहीं है कि उसको कुछ कोई खा जाएगा या फिर पकड़ के ले जाएगा। तो वो एक्सार्च यानी कि बाहर की तरफ, यानी कि बाहर की तरफ, एक्सार्च यानी बाहर ही होता है, एंडार्च यानी अंदर की तरफ, एक्सार्च यानी बाहर की तरफ, तो यानी कि उसके बच्चे जो है बाहर की तरफ घूम सक घूम सकते हैं आसानी से, तो इसलिए इसको बोलते हैं एक्सार्च। और एंडार्च को याद करने का तरीका है कि जो स्टेम होगा तो वो बाहर की तरफ होता है, उसको कोई भी खा सकता है, गाय भैंस बकरियां, तो इसको अपनी जो चीज़ें हैं संभाल के रखनी पड़ती है, यानी कि एंडार्च यानी अंदर रखनी पड़ती है। तो इस तरीके से आपको याद रह जाएगा। आ गई बात समझ में, कैसे भी याद कर लो, बट मैंने तरीका इसको बता दिया याद करने का। तो I hope कि आपको ये समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में अपन करेंगे phloem के बारे में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.